हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज से हम बालकोनी गार्डन में काम कर रहे हैं। तो जो मेरे पोर्टुलाका लगे थे ना, इसी में मेरा Vinca भी लगा था, तो हम पोर्टुलाका सब निकाल रहे हैं। और Vinca को तो मैं ना छोटे पॉट्स में अभी ट्रांसप्लांट कर रही हूँ। नेक्स्ट सीज़न में मेरे ये काम आएँगे, क्योंकि Vinca में काफ़ी फूल आ रहा है और पोर्टुलाका को मेरे को निकालना है। और क्योंकि मुझे अब आपको पता ही है कि विंटर के यहाँ बालकोनी गार्डन में तो मेरे विंटर फ्लावर लगते हैं, तो उसके लिए भी तैयार करना है। तो आज हम पहले शुरू कर रहे हैं। आज पहला दिन से हम सिर्फ जो हमारे बालकोनी गार्डन में पोर्टुलाका जितके जितने पॉट है वो खाली कर दिए हैं मैंने। और उसके बाद जो Vinca लगा है ना, Vinca को बड़े आराम से उसको हम छोटे पॉट में लगा रहे हैं। ब्लैक कलर के आते हैं ना प्लास्टिक के पॉट, उसमें रख लगा दूँगी ताकि नेक्स्ट सीज़न में भी मेरा बचा रहे। क्योंकि Vinca तो आ, मरता नहीं है, रह जाता है। बस ये है कि सर्दियों में थोड़ा सा इसको हमको बचा के रखना पड़ेगा। तो मैंने माली भैया को बोला कि सारे के सारे ना जितने भी है Vinca मेरे पास हैं, सात आठ हैं ये लगे हुए, बहुत सुंदर है, वाइट में है और पिंक में है, और मतलब ये कलरफुल वाला Vinca है। जो देसी Vinca है वो नहीं है, दूसरा वाला है। और जो देसी है वो तो लग ही जाते हैं अपने आप। ये तो मैंने ख़रीद के लगाए, छोटे छोटे से लाई थी दस दस रुपए के पॉट, तो पाउट लाई थी तो दस रुपए के वो लगाए थे। वो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना, अब तो इतने बड़े हो गए, क्योंकि इसमें पोर्टुलाका वाले में ही लगाया था मैंने। पोर्टुलाका तो अब ख़त्म ही हो गया सीज़न अब, तो जस्ट जस्ट इनका इनको खाली करके अब इनको भी तैयारी करनी है हमको विंटर के फूलों के लिए। तो अभी खाली करके सिर्फ Vinca को हम मैंने कहा लगा दो अच्छा अलग से। और देख कितने सुंदर लग रहे हैं ना Vinca के फूल। इसको लगा के हम अभी मैं शेडी मतलब थोड़ा सा छाया पे रखूँगी। बालकोनी गार्डन में ही काम कर रही हूँ, बालकोनी गार्डन में ही रखूँगी, थोड़ा छाया में रखूँगी, पानी भर के रख दूँगी, डालूँगी, क्योंकि अभी हमने ना थोड़ा सा जड़ इसकी वो हुई है, मरेगा नहीं पौधा, मरेगा नहीं, बच जाएगा। लेकिन ये है कि आ, मेरे को दो तीन दिन इसको थोड़ा शेडी एरिया में रखना पड़ेगा और इसको मैं पूरा पानी भर के आ, मैं रख दूँगी। और फिर आ, मतलब पौधा भी छोटे में भी रह जाएगा, नेक्स्ट सीज़न में इसकी कटिंग भी तैयार हो जाएंगी। आपको पता ही है कि Vinca की कटिंग से भी लग जाती है। और देखिए कितने सारे मेरे पॉट्स ना जो यहाँ पे लगे थे, जिसमें मेरा पोर्टुलाका लगा था, देखिए कितने सारे खाली हो गए हैं। आ, इसी में अब जो ये मिट्टी उट्टी सारी निकल रही है, इन्हीं में हम थोड़ा सा खाद और डालूंगी, गोबर खाद। आपको पता ही है कि मैं हमेशा गोबर खाद ही डालती हूँ, बाकी कोई एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र इसके किसी के अंदर नहीं डालती, क्योंकि अब मुझे ये जितनी भी मिट्टी निकली है इसमें मैं गोबर खाद और मिला के मैं मिट्टी तैयार करूँगी। अभी जस्ट आज पहला दिन तो मैं जो शुरुआत की है तो मैंने अपने Vinca के फूलों के पौधों को पोर्टुलाका वाले पॉट से निकाल के छोटे पॉट में ट्रांसफ़र कर दिए हैं सारे के सारे। देखिए माली भैया लगा रहे हैं।
कितने सुंदर लग रहे हैं ना। अभी इनका सीज़न है, बहुत फूल आ रहे हैं Vinca में ना, बहुत अच्छे। अब देखिए उठा के ना हम इसको शेडी एरिया में रख रहे हैं, यहीं पे बालकनी में जहाँ मेरा नलका वाला लगा है ना वहीं पे रख दूँगी वहाँ। और अभी तो मेरा नेट भी नहीं हटाया तो थोड़ी सी छाया आती रहती है, आ, क्योंकि आ, बस दस दिन की बात है, फिर नेट भी हटा दूँगी। देखिए यहाँ पे माली भैया सारे रख रहे हैं, मैंने कहा यहीं पे रख दो, यहाँ पे धूप कम आती है पीछे की साइड में। और यहीं से मैं पाइप है पानी का नलका है तो यहीं से डाल दूँगी, इन सबको भर भर के पानी डाल दूँगी सारे के सारे। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना एक ही साइड रखने में, एक साइज़ मतलब इसमें यहीं पे मेरी मोटर भी लगी हुई है, मतलब एक साथ रखे हुए कितने सुंदर लग रहे हैं ना। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। और इसमें भर भर के ये देखिए पाइप पड़ा हुआ है, यहीं से मैंने मोटर ऑन करूँगी और उनको भर भर के मैं इनमें पानी डाल के रख दूँगी Vinca में, ताकि ये इनकी जड़ें जो अभी थोड़ी सी कटी हैं वो मतलब डाउन ना, थोड़ा सा डाउन होता है लेकिन मुझे नहीं लगता है डाउन होगा क्योंकि अभी लग जाएगा। और देखिए मैंने पानी भर रही हूँ उनमें फटाफट इनके पौधों में। ये देखिए वाइट वाला भी आ गया। इतने हैं मतलब सात आठ Vinca के हैं मेरे कलरफुल, ये कितने सुंदर लग रहे हैं। आज शुरुआत पहला दिन से काम, पहला दिन का काम है। अब आज से हम बालकोनी गार्डन में अपना काम कर रहे हैं, तो आगे वीडियो डालती ही रहूँगी। ये देखिए सब में पानी भर दिया है, बस देखिए भर भर के पानी डाल दिया है इसमें। और देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं Vinca. अभी इकट्ठा रखा हुआ है ना और अच्छा लग रहा है। अभी थोड़ा एक दो दिन के बाद मैं इसको अलग अलग करके रख दूँगी और फिर विंटर में मैं इनको संभाल के इसी साइड में बालकोनी में रखूँगी सारे के सारे, ताकि मेरे नेक्स्ट जो गर्मियों के लिए ये पौधे हमारे सारे तैयार रहें।
बस फ्रेंड्स, आज तो पहला दिन शुरुआत में Vinca का ही काम किया है, पोर्टुलाका अलग कर दिया है, Vinca के फूलों को, के पौधों को हमने छोटे पॉट्स में ट्रांसफ़र कर दिया है, मतलब रीपॉट कर दिया है और उनमें पानी डाल के छोड़ दिया है। बस शुरुआत बालकोनी गार्डन में काम का आज से हो गई। यदि आपको छोटा सा वीडियो मेरा ये पसंद आए तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना मेरे चैनल को। Thank you.